परमपूजनीय स्वामी जी भारत स्वाविमान के कारे में लगे भाई ओ बहनों परमपूजनीय स्वामी ते निर्देश है कि मैं आप से विदेशी कंपनियों के बारे में बात करूँ जो भारत में लूट रही है हमारे देश को हमारे देश की पूजी को हमारे देश में आज की तारीख में जब मैं आप साथ कर रहा हूँ 2009 चल रहा है मई का महिना इस समय अपने देश में लगबग 5000 से कुछ ज़्यादा विदेशी कमपनिया है जो देश में काम कर रही है या दूसरे शब्स देश को लूट रही है हिंदोस्तान लीवर है कॉल गेट पामो लिव है प्रॉक्टर एंड गेंबल है जॉनसन इंजॉनसन है सी बगाईगी है इंडोस है हेक्स्ट है फाइजर है जर्मन रेमेडीज है ऐसी लगबग 5000 से कुछ ज़्यादा कमपनिया है अगर 1947 के पहले इस देश में एक ही विदेशी कमपनिय थी जिसका नाम था इस्ट इंडिया अगर 1947 के बाद 5000 से ज़्यादा विदेशी कमपनिया हो गए आप अंदाजा लगा सकते हैं कि एक विदेशी कमपनी ने भारत को इतना लूटा था कि दुनिया का सबसे सरवच शिकर पर बैठा हुआ समरुद्धी कमपनिया कंगाल और भिकारी देश बन गया तो 500 से ज़्यादा विदेशी कमपनिया इस देश को कितना लूटेंगी ये अंदाजा आप लगा सकते हैं हमारे देश में 1997 से 1990 तक सरकार में कोई देश का विकास करने की गरीबी खतम हो सडकों का विकास हो बिजली गाउं सिक्षा सभी बच्चों को उपलब्द हो स्वास्त और चिकित्सा की विकास की विकास के जो पहमाने माने जाते हैं इन की सरकार में 1947 के बाद से लगातार देश की 1990 तक कई सरकारें आई आई दो सरकारों को छोड़कर एक सरकार भी थी 1947 के बाद हमारे देश में श्री लाल बहादुर श्री की और दूसरी सरकार आई थी हमारे देश में श्री मुरारजी देशाही की ये दो सरकारें थी तारे महीने चली और एक सरकार लगवग 24-25 महीने चली तो इन दोनों सरकारों ने ही सिर्फ भारत देशी कमपणियों के लिए रास्ता बंद किया था लाल बादर शास्त्री जी की मानेता थी देश का विकास्तों देशी पूंजी से होगा स्वदेशी संसाधनों से होगा लाल बादर शास्त्री जी कहा करते थे और शास्त्री जी कहा करते हैं सबसे बड़ा विकास्तों देश के किसानों से होगा उन्होंने नारा दिया था जय जवान जय किसानों अतनी दूर द्रश्टी थी उनकी इस बात का अंदाजा आता थे हमारे जो जवान सीमा पर देश की सुरक्षा में लगा निन्यानवे पर जवानानों के बेटे हैं मानि ग्रामिल प्रस्ट भूमी से हैं माने पूरी सेना हमारी पूरी की पूरी हमारी जल सेना पूरी की जितने सैनिकों से सज्जित है उनमें गाउं के हैं, किसानों के बेटे हैं, तो श्री शास्त्री जी का ये कहना था कि किसानों मजबूत होगा, तो जवान मजबूत होगा, तो खेती अच्छी होगी, खेती अच्छी होगी, निवेश और पूझी का उत्पादन दोनों ज़्यादा होगा, पूझी निवेश और पूझी का उत्पादन अगर ज़्यादा होगा, तो देश तेजी से विकास द्रश्टी किसानों पर थी किसानों को आत्म निर्वर होना चाहिए शास्त्री जी जब प्रधानमंत्री बने थे तो बहुत ही विदेशी शर्टों पर ये देश अमरीकी गेहूं का आपको मालूम है यह बाद पी एल चार सो असी अमेरिका की एक योजना थी पी एल का माने उटा है पुब्लिक लौ पी माने पुब्लिक एल माने लौ चार सो असी अमेरिका के जो कानून बनते हैं न और उनके जो सम्मिधान की व्यवस्था है उसमें धारा है पी एल चार सो असी पुब्लिक लौ चार सो उस धारा के तहट अमेरिका दूसरे देशों को मदद कर तो उसी धारा के तहट भारत को मदद आती थी लाल अमेरिका से जिस गेहूं को अमेरिका भी नहीं खाते वो गेहूं भारत पासियों को खिलाया जाए बहुत अपमांजनक शर्तों पर ये काम पंडित श्री जवारलाल नहरू के जमाने से यह समझों और अमरीका से लाल रंग का गेहूं आ रहा था बीमारियां आ रही थी और उस गेहूं के साथ सबसे खतरी घास आई जिसका नाम है पार्थेनियम कॉंग्रेस घास कहते हैं यही कहते है महाराष्ठ में महाराष्ठ के किसान के खांप्र की किसान के पार्थेनियम जंगल घास कोई कहते हैं कोई गाजर घास कहते हैं कोई गाजर कॉंग्रेस घास कहते हैं उसने देश की अच्छी तो घास ची वो जंगलों की घास जो वन गुजरा दियों उनकी गाइब हैं सब्सक्राइब हैं आपको मालूम है ये घास आई उस गेहूं के वो गेहूं आया उस गेहूं के साथ जमीन को बंजर करने वाली घासें भी आई वो घास में फैली हुई है और लाखों एकड़ जमीन उससे पर्श हो जाए तुरंट खुजली मचना शुरू हो जाती है ये घास उसी लाल रंगे गेहूं के साथ आई है इसको ध्यान रखिएगा ये लाल रंगे गेहूं हमें खिलाया जाता था अमेरिका से ये आया करता था जवार लाल नहरू ने इसके लिए अमेरिका से एक समझोता किया था बहुती अंजनक शर्तों पर वो समझोता हुआ था मैंने आप से कहा इससे लादेश का अपमान क्या होगा कि जिस गेहूं को अ शास्त्री जी ने प्रधानमंत्री बनते इस अपमान जनक समझोते को खतम किया था रद्द किया और आपको मालूप जी कितने आत्म सम्मानी व्यक्ति थे कितने स्वाभिमान ये कहानी मैंने आपको इसलिए सुनाई है समझाइए कि हम चाहिमान के लिए काम कर रहे हैं स्वाभिमान कैसा होता है लिए उद्धारन दे रहा हूँँ जैसे ही शास्त्रि जी प्रधानमंत्र बने नहीं ने अमेरिका का ये समझोता रद्द किया तो अमेरिका का पैसा लेता रहे वो फोकट में नहीं आता था उसके लिए बाकाइदा पैसा जाता था इस देश से दूसरे रास्तों से जाता था ये नहीं चाहता था ये समझोता रद्दो एक तो अमेरिका की दादेगिरी रखे वे उपर दूसरा ये समझोते से हमारा आत्मसंबान हमेशा गिरवी रहेगा स्वावीमान हमारा कभी खड़ा नहीं हो पाएगा इसलिए कोशिश थी समझता रद ना हो तो शास्तिरी जी पर दबाओ डाला गया और शास्तिरी जी को कहा गया कि अगर आप ये लाल रंग का गेहूं नहीं खाने और आपके देश भूखे मर जाएंगे आपके देश के लोग बूखे तो समझौता रद हुआ तो अमेरिका की वड़ी बड़ी कम्पणीयां बिलविलाने लगी परेशान होने लगी जो कम्पणीयां गेहु बेचने कर रहीं थी हिंदुस्तान में उनके सारे धंदे चौपट हो गए तो कमपनियों ने शड़ियंत्र किया और वो शड़ियंत्र में कामियाब हुए वो शड़ियंत्र उनका क्या था श्री लाल भादुर शास्त्री जी को भारत के धानमंत्री पद पर रहने नहीं देना क्योंकि उन कंपनियों के करोणों रुपाई के हित सदे हुए थे उसे और वो शड़ियंत्र में अंतिम समय तक काम हुए आप जानते हैं अपना समय पूरा नहीं कर पाए और 10 जनवरी प्रदान मंत्री थे इस देश के जिनोंने नीत कि किसानों की ताकत बढ़ाओ तो अपनिया बढ़ेगी और किसान और जबान अगर यह तो भारत की तो जड़े मजबूत हो जाएगे आप जानते हैं जो पूंजी का उत्पादन करता है उद्योगपती पूंजी का उत्पादन नहीं करता है उद्योगपती पूंजी का उत्पादन करता है उद्योगपती पूंजी का उत्पादन करता है उद्योगपती पूंजी का उत्पादन करता है उद्योगपती पूंज मेंसे अंकुरन होता है पौधा बनता है पौधे पर गेहुंगी बाल लगती है जब उस बाल को काटा जाता है तो उसमें कम से कम सवासों से डेड़ सो बीज होते हैं में आप एक रुपिया लगाएं तो पूरी ताकत लगाकर आप उसमें से साथ ही निकाल सकते हैं पचास पैसा ही निकाल सकते हैं दुनिया में ऐसा कार खाना कहीं नहीं बना जहां एक रुपिया लगाएं और एक रुपिया पांच पैसा भी मिल जाएं कार खाने में आप जितनी लागत लगाएंगे उससे कम ही निकलेगा मशीने दुनिया में जितनी भी काम करती हैं वो लागत में जितनी चीजें खर्च करती हैं उत्पादन उत्ता नहीं करते हैं तो कार खाने में पूझी बनती नहीं है पूझी लगती है पूझी बनती है खेत में जहां एक बीज डालो तो सवासो से डिर सो बीज होते हैं बाजरे का एक बीज डालो तो तीन सो जुआर का एक बीज डालो तो धाई सो से पौने तीन सो बीज होते हैं यह धरती माता ही कर सक यह दुनिया में कोई नहीं कर सकते हैं तो पूरा रिटर्न आपको मिलता है लागत लगाकर जो मुनाफ़ा आप निकालते हैं वो कम से कम तीन वर्ष में मिलता है कोई भी कार खाने सीमेंट का कार खाना हो लोह कार खाना हो किसी दूसरी इंडस्ट्री की बात करें जिसमें इन्वेस्टमेंट आपका आज होगा रिटर्न तीसरे साल में आएगा और जो मंदी वंदी के चक्कर में फस गए तो दसियों साल तक रिटर्न नहीं आ रहे हैं और दाने में पखल देती है, खेती में पूझी निवेश करने के तीन-चार मज़े में ही सारा रिटर ना जाता है और सैकड़ों गुना होकर आता है, ये समझ हमारे देश के दूसरे प्रधानमंतरी श्री लाल बहादुर शास्त्री को थी, अगर मैं ज्यादा अतिशयोक्ति नही दूसरों को अगर ये समझ होती तो वो जै जवान जै किसान से आगे की बात करते हैं। हिंदुस्तान में वह एक प्दान्मंतरी त는데 जिनोंने किसानों सब से ज्यादा सूद हरो तो भारत के नागरिकों ने भी शास्त्रिजी फूरा बदला दिया आप जानते सोमवार के दिन शास्त्री जी ने देश के लोगों से अपील की थी कि आप भारत के लोगों एक समय दो समय का भोजन बंद कर दो करोणों हिंदुस्तानियों ने सोमवार को व्रत रखना शुरू कर दिया था करोणों हिंदुस्तानी सोमवार को खाना नहीं खाते थे और आज भी ऐसे हिंदुस्तानी है शास्त्री जी को गए हुए सालों बीत गए हैं लेकिन करोडों हिंदुस्तानी आज भी सोमवार को खाना नहीं खाते क्योंकि शास्त्री जी के साथ वाइदा किया था गेहूं अगर हमारे देश में कम होता है और अमेरिका से अपमान जनक शर्तों पर खरीदना पड़ता है तो वो अपमान का गेहूं खाने से अच्छा है वरत करना करोडों हिंदुस्तानी ने वरत करना शुरू किया शास्त्री जी ने करशी विश्व विद्यालेओं में रिसर्च का काम शुरू कराया गेहूं पर इतना ज़्यादा रिसर्च हुआ कि आज हिंदुस्तान दुनिया में गेहूं पैदा करने वाले देशों में सबसे बड़ा दूसरे नंबर का देश हो गया 1966 में जहां हमारे याँ गेहूं का आकाल था गेहूं होता नहीं था हम गेहूं के लिए तरस्ते थे आज हमारे देश में इतना गेहू होता है कि हजारों करोड रुपए का हमारा गेहू तो चूहे खा जाते हैं इतना होता है हम खाते हैं, हमारे पडोसी देशों को खिलाते हैं और बहुत सारा गेहू हमारे चूहे खा जाते हैं धन्य हैं पंजाब के किसान धन्य हैं हर्याणा के किसान धन्य हैं उत्तर प्रदेश के किसान धन्य हैं मद्य प्रदेश के किसान धन्य हैं राजिस्थान गुजरात महराश्ट के किसान जिनों ने गेहूं उत्पादन करके इस देश को स्वाव लंबी बना दिया स्वाब इमानी बना दिया और दूसरे दिश्वों से गेहूं खाना मंजूर नहीं अगर शास्त्री जी ये बात नहीं कहते तो ये गेहूं आता रहता और हम कभी गेहूं उत्पादन में आत्मा विवानी बन नहीं पाते स्वावलंबी बन नहीं पाते और आज तक अमेरिका का गहूं खा रहे होते तो शास्थिजी भारत के पहले प्रधान मंतरी जिनकी नेतियां स्वाविमान के लिए और स्वधेशी के लिए थी शास्त्री जी ने और एक नीती बनाई थी जिसकी चर्चा लोगों के बीच में नहीं हुई है उन्होंने दूसरी नीती बनाई थी कि हिंदुस्तान का विकास स्वदेशी पूजी से होगा स्वदेशी तकनीकी से होगा और स्वदेशी संसाधनों से होगा हिंदुस्तान में विदेशी कंपनिया नहीं आएगी विदेशी कंपनियों को आने नहीं दिया जाएगा उस जमाने में शास्त्री जी पर बहुत दबाव होता था कि अमेर साल की गुलामी जहली पड़ी अब दुबारा से विदेशियों को बुलाएंगे तो पता नहीं कितने हजार साल की गुलामी आएगी तो उन्होंने किसी विदेशी कंपनी को आने नहीं दिया स्वदेशी तक्निकी का विकास स्वदेशी कंपनियों का विकास स्वदेशी उद् थारवे महिने में ही उनको हटा दिया गया रास्ते से कुर्सी से ही नहीं उतार दिया उनको इस दुनिया से विदा कर दिया आपको मालूम है पाकिस्तान का हमला हुआ था इस देश पर उस हमले का शास्त्री जी ने करारा जवाब दिया और शास्त्री जी ने ये जो जै जवान जै किसान का नारा दिया न तो जवाणों में इतना जोश था कि लाहौर तक का पूरा इलाखा भारत की सिना के कबजे में आ गया था लाहोर तक बाज में पाकिस्तान गिडगड़ाने लगा पैरों में पढ़कर रोने लगा शांस्तिरी जी के सामने मिमियाने लगा पाकिस्तान गलती पाकिस्तान ने की थी हमला करके पाकिस्तान को अंदाजा नहीं था कि भारत की फौज इतना करारा जबाब देगी क्योंकि पाकिस्तान इस गफलत का शिकार था कि 1948 में जब पाकिस्तान ने 47-47 में जम्मू कश्मीर पर हमला किया था और भारत की फोजें उस समय उतनी तैयार नहीं थी हाला कि जब आब उस समय भी दिया था भारत की फोजों ने पाकिस्तानी फोजों को भागना पड़ा था लेकिन पाकिस्तान को 1965 में ये गफलत हो गई कि फोजें हिंदुस्तान की ज़्यादा तैयार नहीं है तो उन्होंने हमला कर दिया लेकिन तैयारी इतनी जबरजस्त थी कि पाकिस्तान को करारी हार का सामना करना पड़ा और लाहर तक पाकिस्तान हार गया भारत की सेनिकों का कबजा हो गया फिर शास्त्री जी गए सोवियत संग की शरण में अमेरिका की शरण में अमेरिका और सोवियत संग के दबाव में शास्त्री जी ने एक फैसला किया कि जो हुआ इलाका है वो पाकिस्तान को वापस कर दिया जाए और जो सैनिक कबजे में आए थे वो भी वापस कर दिये जाए इसी समझोते पर हस्ताक्षर करने के लिए शास्त्री जी ताशकंद गए थे और 10 जनवरी 1966 को उनको दूद में जहर मिला के पिला दिया गया हुआ कि उनका एक रसोया था जो बराबर हर समय उनके साथ रहता था हर विदेश यात्रा में उनके साथ जाता था हर समय उनके साथ रहता था तो वो रसोये के हाथ का बनाया हुआ खाना ही खाया करते थे तो ताशकंद गए थे तो उनके साथ उनका रसोया भी गया था लेकिन ताश को वहां बिठा दिया गया और उसने शास्त्री जी रात को खाना नहीं खाते थे सामन निरूप से दूद्ध पीके सो जाते थे तो रात को उनको दूद्ध दिया वो दूसरे रसोईये ने बना कर दिया और उसमें जहर मिलाया बहुत ही तीवर जहर था बहुत तीखा जहर था वो दूद पीते ही शास्त्री जी को मिचली और उपकी आने का हुआ फिर सांस घुटने लगी बार-बार उन्होंने अपने रसोईये को अवाज दी लेकिन वो आया नहीं क्योंकि रसोईये का अपरण हो चुका था और उसको ले जाकर कहीं बंद कर रखा था थोड़ी देर में शास्त्री जी के प्राणा निकल गए शास्त्री जी के साथ जो उनके सहयोगी गए थे वो उनके शब को लेकर बापस आये तो भारत सरकार का क्या करतव था देश के प्रधान मंत्री की हत्या हुई थी मृत्यू नहीं होई थी लेकिन सरकार में इतना बड़ा जूट पूरे देश से बोला कि शास्त्री जी की हिर्दय गती रुकने से मृत्यू हो गई है इतना बड़ा जूट देश की तरफ से पूरी मीडिया को बोला गया प्रदायन मंत्री के बारे में आप सोचो कितनी कुरूर है ये शाशन व्यवस्था इसका अंदाजा लगाओ प्रदायन मंत्री पद पर बैठे हुए व्यक्ति की हत्या की जाती है और सरकार के मीडिया की तरफ से सारे देश में ख़वर दी जाती है कि हिर्देगती रुकने से म्रत्य हुई तो शास्त्री जी के जो परसनल डॉक्टर थे परसनल फिजिशियन उनको शक हुआ कि शास्त्री जी के हिर्देगती से मौत हो नहीं सकती क्योंगा उनका cholesterol normal उनका blood pressure normal उनके triglycerides normal सब कुछ नॉर्मल तो हिरदेगती रुखने का कारण क्या stress कोई था नहीं क्योंकि जीत किया था उन्होंने युद्ध में हारे तो थे नहीं तो depression के शिकार भी नहीं थे, डिप्रेशन होता है, तो एस्ट्रेस होता है, तो फिर ट्राइगलिस्राइड बहुत बढ़ जाते हैं, कॉलेस्ट्रोल भी बढ़ जाता है, और हर्टिटेक का चांस हो जाता है, युद्ध में जीते थे, लाहर तक का इलाका कब्जे में ले लिया था, भारतिय सेनिका सेना की विजय हुई थी, तो डिप्रेशन का कोई कारण नहीं था, तो उनके डॉक्टर को शक हुआ, और उनके डॉक्टर ने उनका शरीर देखने की इजाजत मांगी, तो पहले तो शास्त्री जी का शरीर देखने की इजाजत नहीं दी गई उनके डॉक्टर फिर ये बात उनकी धरमपत्नी ने कही शरीमती ललिता शास्त्री ने तब उनके शरीर को देखने की इजाज़त मिली क्योंकि उनकी धरमपत्नी कह रही है तो धरमपत्नी का बयान है आखरी समय तक कि उनका शरीर पूरा नीला पड़ा हुआ था हिर्देगती रुकने में शरीर नीला नहीं पड़ता शरीर नीला पड़ता है जब उस शरीर को जहर दिया जाता है और उसके बाद भी हमारे देश की सरकार ने शास्त्री जी के शरीर का पोस्ट मार्टम नहीं होने दिया आप जानते हैं सामन इसे हत्या के केस में पोस्ट मार मार्टम होता है पुलिस केस बनता है एफ आई आर दर्ज होती है लेकिन भारत सरकार ने शरीर का पोस्ट मार्टम भी नहीं होने दिया क्योंकि पोस्ट मार्टम होता तुरंत बात समझ में आती कि जहर दिया गया और जहर दिया गया तो ततकाल सब इंक्वाईरी होती इंक्वाईरी होती तो शड्यंत्रकारी पकड़े जाते और वो शड्यंत्रकारी कौन थे अंदाज़ा आप लगाई सकते हैं तो वो शड्यंत्रकारी पकड़े जाते सारे देश के सामने उनका मुह काला हो जाता ये सब को दबाकर धापकर रख दिया गया और उनकी मृत्तिव शास्त्री जी की आज भी एक रहस्य और पहेली की तरह से है मैं आपको विनमरता पूर्वगताता हूँ कि हिंदुस्तान का पहला प्रधानमंत्री था जिसने किसानों की चिंता की जिसने जवानों की और सेना की चिंता की जिसने हिंदुस्तान की स्वदेशी पूजी कैसे बढ़नी चाहिए उसकी चिंता की स्वदेशी तकनी की कैसे वि आधिया दूसरे मिन्तरी इस देश में आये थे शास्त्तरी जीन के बाद थे वो भी कट्र सव देशी माधी तो, नदी केन्ने महात्मा गांधी के सामने संकल पिलिया था व्रत धारन किया था उनोंने थारे जीवन के आखरी दिन भारत का प्रधान मंतरी प्रधान मंतरी पद के सारे काम करते हुए रोज चर्खा चलाता था रोज खादी बुनता था और उससे जो बनता था वो इपहनता था ये हमारे देश में खादी का जितना विकास हुआ है आज हिंदोस्तान की आजादी के 62-65 सालों में 10-12,000 करोड की खादी बिक्ती अब तो 15,000 करोड से उपर की हो गई है ये सारा विकास मुराजी भाई देसाई के जमाने का है इस देश में मुराजी भाई देसाई ने कई नीतियां बनाई थी उन में से एक थी खादी ग्राम उद्योग को प्रोथसाहन गाउं गाउं छोटे- छोटे उद्योगों को उन्होंने हमेशा काम करें उनको रिजर्व कैटेगरी में डाला था छोटे माने शूनि तक्णीकी से बनने वाले किसी भी सामान को कोई विदेशी कंपनी बना नहीं सकती बेच नहीं सकती ये कानून बनाने वाले पहले प्रधानमंत्री थे वो इस परम पूजिने स्वामी जी जो बार-बार कहते न शुनितक्नीक से बनी गई किसी चीज का आप उपयोग नहीं करेंगे जो विदेशी है इस बात को कानून बनाकर लागू करवाने वाले पहले प्रधानमंत्री थे श्री मुराजी देशाई और इसमें एक बात और पूरे दे शुनितक्नीकी से बना हुआ उत्पाद नहीं बनाएंगे और उन सारे कानूनों को तोड़ करके इस देश में कानून की सरयाम भज्यां उड़ाती है और हम कहते हैं इस देश में कानून का राज़ा उस बारे में भी मगजाओं का दो शब्द कहें तो विदेशी कंपनी हमारे देश में जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री कही जाती है न ये सारा विकास श्री मुरारजी देशाई का किया हुआ है इसमॉल स्केल इंडस्ट्री छोटे उद्योग लगू उद्योग ग्रामिल उद्योग ग्रह उद्योग घरेलू उद्योग ये सब छोटे छोटे का काम छोटे उद्योगों में चलता है मुंबत्ती बनाने का काम चलता है यह सब श्री मुरार जी देशाई की देन है इस देश को परिणाम क्या हुआ जैसे यह कानून बना तो विदेशी कंपनियों का रास्ता बंद हो गया और स्वदेशी कंपनियां धड़ा-धड़ खुल देन हिस देश को हैं कि आज हिंदुस्तान में पांच करोड असी लाक छोटे स्वदेशी उद्योग चल रहे हैं कि पांच करोड असी में इन में छोटे से छोटा स्वदेशी उद्योग है जो एक या दो से लेकत दस आदमियों के द्वारा चलाए जाता अपने घर में जैसे आपने देखा अगरवत्ती बनाने का काम महिलाएं घरगर में कर लेती हैं एक अकेली महिला दिन में दो हजार तीन हजार अगरवत्ती बना लेती है मुंबत्ती बनाने का काम दियासलाई बनाने का काम ऐसे छोटे छोटे उद्योगों को चलाकर इस देश में पांच करोड़ असी लाक हैं जो केंद्र चल रहे ये श्री मुरार जी देशाई और हमारे देश के शास्त्री जी की देश ये छोटे छोटे स्वदेशủी उद्योगों पर आज बहुत बुरी तरह से मार पड़ रही है मार क्या पड़ रही है शास्त्री जी की नीती थी छोटे Swदेशि उद्योओं को बढ़वा देने की लेकिन उसके बाद के जितने भी प्रधानमंत्री आये उन सब की नीती थी छोटे स्वदेशी उद्योगों को खतम कर देने की जितने भी प्रधान मंत्री आई आप जितने भी नाम लेना चाहें वो ले सकते हैं एक नाम को छोड़कर चौधरी चरण सींग क्योंकि वो अकेले एक मात्र प्रधान मंत्री थे जिनोंने कभी संसद का मूँ ही नहीं देखा प्रधान मंत्री बने और थोड़े दिन में उनकी कुरसी खिसक गई सब चला गया तो उनको तो मैं मानता नहीं उनका तो इसलिए हम छोड़ सकते हैं कोई उनके ऊपर हम टिपणी नहीं कर सकते क्योंकि वो तो बिचारे इतने जादा गलत फहिमी के शिकार हुए कि जिस सरकार में पहले बहुत हूचे सतर के मंत्री थे मुरार्जी देशाई की सरकार में उसी सरकार को गिरा कर वो प्रधान मंत्री बने और जिनोंने सयोग दिया था गिराने में उन्होंने कुरसी खीच ली और वो विचारे चित हो गए तो उन्होंने तो संसत का मुई नहीं देखा बाकी जितने भी प्रधान मंत्रियों के नाम आप याद कर सकते हैं कर लीजे हर एक प्रधानमंत्री ने एक ही नीती बनाई छोटे स्वदेशी उद्योगों को खतम करना और विदेशी कमपनियों को बढ़ावा देना 1991 में इस नीती को एक नाम दिया गया उसका नाम है उदारी करण दूसरा नाम दिया गया वैश्वी करण अंग्रेजी में कहा गया लिब्रलाइजेशन ग्लोबलाइजेशन तो ये उदारी करण और वैश्वी करण के नाम पर 1990 से सारे दरवाजे खोल दिये हमारे देश में और विदेशी कमपनियों को बुलाना अंदाधुंद शुरू कर दिया गया शास्त्री जी ने कहा विदेशी कमपनियों को मत बुलाओ मुरारजी देशाई ने कहा विदेशी कमपनियों की हमें जरूरत नहीं है लेकिन हमारे देश के शास्त्री जी और मुरारजी देशाई के बाद के प्रधान मंत्रियों ने कहा हम तो विदेशियों को ही बुलाएंगे और ये जो बाद के प्रधान मंत्री आये ये प्रधान मंत्री लगवग सभी पार्टियों से रहे किसी के समर्थन से किसी के सास सीधे इन मैंसे कई प्रधान मंत्री तो ऐसे रहे कि लोगों के बीच में स्वदेशी का नारा लगाते रहे और प्रधान मंत्री बनते ही विदेशी कमपनियों को बुलाते रहे कई प्रधान मंत्री तो ऐसे रहे लोगों को स्वदेशी की बात करना और सत्ता में बैठते ही प्रधान मंत्री बनते ही समझोता विदेशी कंपनियों के लिए करना इस तरह का धोका देने वाले पाखंड करने वाले प्रधान मंत्री आए इस देश में उन्होंने क्या किया इस देश में नीती बना दी उदारी करन वैश्वी करन अब उनके आधार पर हजारों कंपनियों के लिए दरवाजे खोल दिये पर ये ऐसी 5000 से जादा कमपनियां गुस गई इन कमपनियों को गुसाने के लिए इन सारे प्रधानमंत्री और उनके जो सयोगी नेता थे ना उन्होंने चार तर्क दिये देश संसत के अंदर और संसत के बाहर पहला तर्क उन्होंने दिया कि भारत को पूजी की बहुत जरूरत है और देश में पूजी का उत्पादन नहीं हो पा रहा है इसलिए हमें विदेशी पूजी चाहिए और विदेशी कमपनिया आएगी तो उसके साथ विदेशी पूजी आएगी और देश का विकास उससे होगा आप इस बात को समझने की कोशिश करो देश में पूजी की कमी क् अपने घर में किसी चीज की कमी हो जाए तो विचार करेंगे कि नहीं हमारे घर में कमी क्यों है इस चीज की और उसके बाद आप कोई नीती बनाएंगे कि अपने घर की कमी को दूर करने के लिए क्या किया जाए तो देश की अंदर पूजी की कमी क्यों आई है इस पर विचार करें मैंने थोड़ी देर पहले आप से कहा पूजी का उत्पादन होता है धर्ती माता से ध्यान रखिए ये धर्ती मैया है जो पूजी उत्पादन करके देती है दुनिया में कोई नहीं देता और ये धर्ती मैया का बेटा है किसान जो पूजी उत्पादन करके देता है दूस हुआ जिसके चलते इस देश में पूंजी की कमी आई किसानों का शोशन और शड़ियंत्र जानते हैं क्या हुआ आप में से कितने किसानों के बेटें हैं जरा हाथ उठाइए सबके सब किसानों की बेटियां भी हैं सब बहुत अच्छा हाथ नीचे करिए आपको मालूम है आज से पांच साथ साल पहले तक ज्यादा पुरानी बात नहीं कर रहा हूं मात्र पांच साथ साल पहले तक इस हिंदुस्तान के किसान को सबसे महगा कर्ज मिलता था और उद्योग पतियों को सबसे सस्ता कर्ज मिलता था मालूम है यह बाद आज से पांच-साथ साल पहले तक अगर किसान को ट्रेक्टर खरीदना हो खेती करने के लिए बैल खरीदने हो खेती करने के लिए तो कर्ज का ब्याजदर होता था चौदे प्रतिशत पंद्रे प्रतिशत याद है कुछ पांस-साथ साल पहले तक चौदे पंद्रे प्रतिशत के कर्जे पर कर्ज हमें मिलता था ब्याज भरना पड़ता था 14-15 प्रतिशत और उद्योग पती बड़े-बड़े कारखानेदारों को कर्ज मिलता था 6 प्रतिशत, 7 प्रतिशत, 8 प्रतिशत, 9 प्रतिशत किसानों को कर्ज मिलता था 14-15 प्रतिशत और किसानों को प्राइवेट बेंकों से कर्ज मिलता था 20-25 प्रतिशत पर और विचारे कई किसान तो साहुकारों से कर्ज लेते थे 100 प्रतिशत ब्याजदर पर किसान इतना भोला भाला सीधा साधा है इस देश में जो कोई नहीं है जो किसान में थोड़ी होश्यारी और चाला की होती तो एक भी बेइमान और भ्रस्टाचारी इस देश में राज नहीं कर पाता ये किसान का भोलापन है कि बेईमान और भ्रस्टाचारी इस देश में राज करते हैं किसानों को कई बार चक्रवर्ती ब्याज देना पड़ता था मालूम है आपको चक्रवर्ती ब्याज जो दुनिया में सबसे खतरनाख एक बार मैंने हिसाब निकाला था मेरे लिए कि मैं अगर अमेरिका से एक डॉलर का करज ले लूँ और एक डॉलर का चक्रवर्ती ब्याज उसका साल का मुझे भरना पड़ जाए तो धाई सो साल के बाद मेरा कुल कर जितना हो जाता है जितना भारत की धरती इतना वजन का सोना अगर अमेरिका को मैं वापस कर तो कर्ज मुक्त नहीं हो सकता वो चक्रवर्ती ब्याज पर कर्ज मिलता था किसानों को साधरन ब्याज भी होती ती तो 14-15 प्रतिशत्की होती थी और सरकारों की नीतियां कैसी होती थी बड़े-बड़े उद्योग पति और पूजी पतियों को कर्ज उनके घर में देने के लिए बैंक अधिकारी जाते थे और किसान विचारा बैंकों से कर्ज लेने के लिए अपनी एडिया और चप्पले गिस्ता रहता था छे-छे महीने, आठ-ठ महीने, एक-एक साल, डेट-डेर साल बैंक वाले उसको चक्कर लगवाते थे मुश्किल से कर्ज मिलता था और ये बैंक वाले भी पिर कैसी बेहिमानी करते थे कि किसान को अगर एक लाख रुपए का करज मिल गया, तो बैंक मैंनेजर और बैंक अदिकारी उसमें से 25,000 खा जाते थे 30,000 खा जाते थे, किसान के हाथ में वही 50,60,000 आता था ये शोशन हुआ किसानों का दूसरा शोशन किसानों का क्या हुआ जिससे पूजी उत्पादन कम हुआ उसके कारण मैं बता रहा हूँ आपको दूसरा सोशन ये हुआ कि भारत अकेला दुनिया का ऐसा देश है जहां पूजी उत्पादन करने वाला समाज का सबसे प्रतिष्ठित नागरिक आप बताईए जो पूजी उत्पादन करेगा वो सबसे ज़्यादा प्रतिष्ठा प्राप्त होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए बाकी समाज तो पूजी का उत्पादन करने वाला किसानों का समाज है उसकी सबसे ज़्यादा प्रतिस्ठा और सबसे ज़्यादा सम्मान होना चाहिए था क्या है किसान इस देश में सबसे ज़्यादा अपमान सहने वाला वर्ग है किसान इस देश में सबसे ज़्यादा अपमानित होने वाला वर्ग है रेल की खिड़की पर टिकेट लेने के लिए अगर लंबी लाइन लगी हो तो दुद्कारने वाले लोग उन लोगों में सबसे ज़्यादा किसान ही पाए जाते है किसानों को सब दुद्कार देः खड़ जैए यहां से कहां आके खड़ा हो गया जबकि यह आजाद देश है उसका वो एक वोट का अधिकार है मेरा भी एक वोट का अधिकार रेल की खिड़की पर टिकेट लेने के लिए लाइन लगी हुई है उसमें दो चार किसान आके खड़े हो जाएं तो आगे और पीछे वाले अपनी नाक सिकोड़ लेते हैं कि ये कहां से आ गया उनको ऐसा लगता है कि मंगल ग्रह से कोई प्रानी आ गया और किसान ही वो वर्ग है जो इस देश की रेल में यात्रा करे तो भेड़ और बकरी से भी जादा बदतर इस्तिती में उसको यात्रा करनी पड़ती है आप देखते हैं रेल के जर्नल क्लास के डिबे जिन में हमारे किसान जाते हैं बेड बकरियों की तरह से ठूस ठूस कर ठूस ठूस कर पाउं रखने की जगे नहीं होती है जिस डिबे में उसमें इस देश का सबसे प्रतिस्ठित वर्ग यात्रा करता है जो पूझी उत्पादन कर रहा है पूरे देश के लिए जो अन उत्पादन कर रहा है पूरे देश के लिए राशन की लाइनों में सबसे ज़्यादा अपमान किसी का होता है तो किसान का होता है रेलवे की टिकेट खड़की के सामने अपमान होता है तो किसानों का होता है बस की खड़की के सामने टिकेट लेने में अपमान सबसे ज़्यादा होता है तो किसानों का रेलवे स्टेशन पर अपमान होता है तो किसानों का और रेल में चड़ गया इसे कोई किसान स्लीपर क्लास के डिब्बे में चढ़ जाए साधरन टिकेट लेके तो इतने बेईमान टीटी है कि उसको ट्रेन से धक्का देकर फेक देते हैं और उसकी हत्या कर देते हैं ये ताली बजाने की बात नहीं सोचिए आप मैं आपको सोचने के लिए कुछ मुद्दे दे रहा हूँ मैं आपको सिर्फ कुछ उधारन से समझा रहा हूँ कि कितना अपमान हो रहा है हमारे देश के किसान का पूंजी का उत्पादन क्यों कम हो रहा है इस देश में उसका विशलेशन कर रहा हूँ पूजी जहां से पैदा होती है और पूजी को पैदा करने वाला जो वर्ग है उसका हर समय अगर आप अपमान करोगे तो पूजी का उत्पादन कैसे बढ़ेगा जरा बताओ और इस देश में सबसे ज़्यादा असुविधाओं में काम करने वाला वर्ग कोई है तो किसान हमारे देश में 6,38,000 गाओं हैं लगबग आप जानते हैं इन में से 60 प्रतिशत गाओं में बिजली नहीं है चार लाक गाओं में बिजली नहीं है बिना बिजली के हमारा किसान रहता है मेरा जन्म अलीगड के पास एक छोटे से गाओं में हुआ अतरौली तहसील में मेरे गाओं में बिजली नहीं है और दिल्ली से मात्र 170-180 किलोमीटर की दूरी पर है मेरा गाओं बिजली नहीं है हमारे देश के चार लाग गाओं में बिजली नहीं है रात के अंधेरे में किसान अपनी जिन्दगी बिताता है हम यहाँ AC में बैठे हैं पंखा चल रहा है हमारे देश के करोणों किसानों को पंखा और AC की हवा का सुख उपलब्द नहीं है वो टेक्सपेयर हैं इस देश के आप भी टेक्सपेयर हैं वो भी टेक्सपेयर है वो भी आपको पूझी उतपादन करके दे रहा है जो आप नहीं दे पा रहे है अन्पैदा करके दे रहा है जो आप नहीं दे पा रहे है फिर भी उसको बिजली नहीं है और बिजली नहीं है तो पानी नहीं है ट्यूबल नहीं है डीजल भी मिलता है उस किसान को तो 35 रुपई लीटर का जो बनता है 12-15 रुपई लीटर का अगर 12-15 रुपई लीटर के बीच में डीजल उत्पादन हो जाता है जो कमपनिया बताती भी नहीं कर सकते डीजल उसके लिए महंगा यूरिया डीएपी आपने बहुत महंगा कर दिया सुपर फॉसफेट उसके लिए महंगा कर दिया उसकी जिंदगी का हर चीज जो वो बाजार से खरीद रहा है महंगा है मैं आपको एक छोटी सी बात बताना चाहता हूँ यहां आप में से कई लोगों ने अपने हाथ उठाए हैं माफ करिएगा अगर आप किसान के बेटे हैं तो आपको इस शिविर में आने और जाने के लिए कम से कम दो बोरा गेहूं बेचना पड़ेग दो बोरा जिसका चावल बिक जाएगा उस दो बोरे चावल में कोई परिवार कम से कम साल बर खाना खाएगा उतना दो बोरा चावल बेचकर वो कुछ एकाथ हजार बारे सो पंद्रे सो रुपए पाएगा तब यहां शिविर करने आएगा और वही किसान को लाइफ बोई स साबुन नहीं खरीद सकता इस देश के किसान पर इतना बड़ा अत्याचार इस वह आं कि की में किए और कि साबॉस्टम期 बेच के साबुन नहीं खरीद सकता छी एट कि किए अट्योगों पैना होने निवाली चीजें किसानों को इतनी महंगी बेची जाती हैं और किसानों का पैदा होने वाला गेहूं उनसे इतना सस्ता खरीदा जाता है तो किसान हर चीज सस्ती बेचेगा और बाजार से हर चीज महंगी खरीदेगा तो हमेशा वो घाटे में रहेगा और जो वर्ग घाटे में रहेगा वो पूजी उत्पादन कैसे करेगा बताईए मुझे तो पूजी की कमी तो ऐसे हुई है इस देश इसको नहीं कितनी किसानों की मा बहन बेटियां हैं जो एक एक बाल्टी पानी लाने के लिए 10-10 किलोमीटर पैदल चलती हैं इस देश में मैंने देखा हैं अपनी आँखों से मैंने संपूर भारत देश का ब्रह्मन किया है एक नहीं दो नहीं हजारों गाओं में मैंने ये द्रश्य देखा है कि किसी माता को किसी बहन को एक बाल्टी पीने का पानी लाने के लिए तीन किलोमीटर से 10 किलोमीटर पैदल जाना पड़ता है तब उसको एक बाल्टी पानी मिलता है सबेरे साड़े तीन बजे उठती है एक बाल्टी पीने का पानी लाती है सबेरे का खाना बनाती है फिर खाना बना के एक बाल्टी पानी के लिए निकलती है फिर एक बाल्टी पानी लाती है दुपेर का खाना बनाती है फिर दुपेर का खाना बना के एक बाल्टी पानी के लिए निकलती है शाम को वापस आती है तीन बाल्टी पानी लाने में उसका 24 घंटे मैं से 12 घंटे करच होता है और फिर वही माताएं पानी के लिए जहां इकठी होती है वहां पहले पानी उनको मिल जाए उसके लिए लड़ाई जगड़े शुरू होते हैं और उसमें एक दूसरे के सिर्फ फोड़ दिये जाते हैं किसानों को क्या सुविदा मिल रही है उनके घर के सामने उनको पीने का पानी नहीं मिलता उनको चलने को सड़क नहीं मिलती उनके घर में उनकी मा का बेहन का बेटी का प्रसब हो बेहन और बेटीयों का प्रसब हो तो दाई की वेवस्था नहीं है हॉस्पीटल नहीं है डॉक्टर नहीं है कैसे बच्चे पैदा होते हैं आपको मालूम है आदे से जादा बच्चे होते हैं जो पैदा होते ही या तो मा को तकलीफ दे देते हैं या वो खुद तकलीफ पा जाते हैं इतनी असुविधाओं में रहने वाला किसान आज भी उत्पादन कर रहा है 21 करोड़ टन तो ये उसको बधाई है उसको साधुबाद है उसको चरण छूने का मन करता है उसके चरणों में सिर जुकाने का मन करता है इतनी असुविधाओं में रहने वाला किसान आज भी अन्न पैदा कर रहा है आपको थोड़ी असुविधा हो जाए तो आप कितने तिल मिला जाते हैं यहाँ एक घंटे के लिए बिजली चली जाए तो तूफान हो जाता है और वहाँ घंटों घंटों अधेरे में वो जिंदगी बिताते हैं चुपचाप अन्न पैदा करते चले जाते हैं कभी उफ नहीं करते कभी बस नहीं करते इतनी असुविधाएं इतने शोशन के बीच दुनिया में ऐसा कौन सा आदमी है जिसके बारे में आप मुझे बताईए जो पैदा करने वाली चीज़ का भाव खुद तै ना करे ऐसा कौन सा आदमी है एक ही है वो किसान है और कोई नहीं जूते बनाने वाला मोची भी अपने जूते का भाव खुद तै करता है और आपके साथ बारगेन करता है मेरा जूता धाईसो रुपए का है लेना है लो नहीं तो चले जाओ किसान बिचारा ये भी नहीं कर सकता कि मेरा गेहू इतने मटर का न तिलहन का न दलहन का कोई भाव तै करने का अधिकार सरकार में किसानों को नहीं दिया है किसानों की वस्तुओं का भाव वो लोग तै करते हैं जो कभी किसान के बेटे नहीं रहे जिनोंने कभी खेती नहीं की जिनको ये भी नहीं मालूम गेहूं का पौधा होता है क पेड़ो होता है मैं आपको पूरी इमानदारी से कह रहा हूँ एक कमीशन है भारत सरकार का बनाया हुआ एगरी कल्चरल प्राइस कमीशन करके यह अंग्रेजों ने शुरू किया था यह किसानों की फसल का भाव तै करता है इसमें एक सेक्रेटरी लेवल का अधिकारी होता है वो तै करता है कि गेहूं 1100 रुपई कुंटल खरीदा जाएगा चावल 700-800 रुपई कुंटल जो भी तै होता है वो सेक्रेटरी तै करता है एक बार एक सेक्रेटरी को मैंने पूछा था नाम नहीं बताता क्योंकि उसकी बहुत बिजज़ती हो जाएगी उसको मैंने पूछ आप कौन है तो उसने का अगरी कल्चरल प्राइस कमिशन का सेक्रेटरी क्या काम है तो उसने का भाव तै करता हूं मैं गेहूं का चावल का चने का मटर का तो मैं पूछा गेहूं का भाव कैसे तै करते हैं तो उसने का गेहूं का भाव तै करना बहुत आसान है पिछले साल का यो भाव होता है उसमें इंफलेशन रेड जोड़ तो नया भाहवत अब हो जाते बहुत आसा पिर मैं नेका पिछले साल का तो उसने मेहनत तो उसने का मेहनत क्या किसान तो अकुशल श्रमिक है उसकी मेहनत का क्या है इतना मुझे करारा ठाक चांटा लगा गाल पर जो उसने मुझे कहा उसने का किसान की मेहनत का क्या वो तो अकुशल श्रमिक है अनिस्किल्ड लेवर है अनिस्किल्ड लेवर की कीमत तो हमारे या लेबर से भी कम है रोजन दारी पर जो आप मजदूर लेते हैं उसको क्या देते हैं 60-70 रुपए मिनिमम गारेंटी योजना में कितना 100 रुपए तो जो आप 60-70 से 100 रुपए देते हैं उससे भी कम कीमत किसान के श्रम की तैय होती है आपको मालूम है जब गहुं का भाव करनेशन तो उसने बेशरमी से कहा अंग्रेज होने ऐ抹र टैकर के घए कि इस देश में किसानों का श्रम अनिस्कल्ड माना जाएगा तो उसकी कीमत सबसे कम रहेगी इसलिए किसानों के गिवह की पी şiudon से भी कम रहती है कि किसानों के चावल की कीमत washing powder से भी कम रहती है किसानों की दालों की कीमत fair and lovely cream से भी कम रहती है आप सोचो ना कितना बड़ा शोशन है एक किलो washing powder खरीदें तो एक किलो दाल भी नहीं आएगी उतने में एक किलो washing powder की कीमत है इस देश ग्राम की साबुन बारे से पत्चीस रुपई पिजयतर ग्राम है वह एक किलो नहीं है एक तो साबुन 75 ग्राम है 40 रुपई का डव अब 40 रुपई का 75 ग्राम लगबग 50 का 100 ग्राम हो गया एक किलो 500 रुपई का और गाय का घी मिलता है एक किलो 500 से 200 रुपई का तो खिसान गाय का घी पैदा करके 500 रुपई किलो बेचे और कमपनिया साबुन पैदा करके 500 रुपई किलो बेचे ऐसा शोशन चल रहा है प्राइसिस में पैरिटी नहीं है समानता नहीं है मूल्यों में समानता नहीं है और एक बात और पताते है गिहों में पानी दिया जाता है उसका मुल्य लगता ही देगों यह के वसी मैं पूछा कि एक गिलो गिऊं पैदा करने के लिए पानी लगता है तो उसे तो पानी की К҉न्टिटी बताई उसे निकाला था वह इत जादा पानी था यह उसका पैसा पानी का 10 उल्चा रूली लिटर खरीते हैं किसान के पानी का मुले 10 रुपए भी उसको नहीं मिलता है जो 200-500 फिट नीचे गड़ा खोदके और मोटर लगा के निकालते हैं तो आप किसान को कोई मूले देते हैं उसकी कीमत उसको वाजब नहीं मिलती है गेहूं का भाव 11 रुपए किलो क्यों है चावल का भाव 12-15 रुपए किलो क्यों है ये इसलिए है कि किसान के द्वारा पैदा की गई वस्तू का भाव वो खुद तैनी करता उसकी महनत की सही कीम या 60-70 रुपए रोज और वही किसान अगर खेती छोड़ दे खेत बेच दे गाउं छोड़कर शहर चला जाए और किसी बैंक में सिक्स पे कमिशन के बाद तो वो लगबग 7-800 रुपए है अब बैंक में चपरासी हो जाए किसान अपना खेत बेच कर तो उसको एक दिन का श्रम मिलेगा एक दिन का मूल मिलेगा 7-800 रुपए और वो खेत में अपनी हड़ी तोड़े और अपने पाउं गलाए और इस अचार क्या होगा आ तो आप उसको अगर बैंक के चपरासी के बराबर का श्रम मूलेगे देना शुरू कर दें तो गैंग का भाव बड़ जाता है मैंने एक दिन हिसाब निकाला था अगर किसी बेंक के चपरासी को सरकार जो एक दिन का वेतन देती है गेहूं पैदा करने वाले किसान का एक दिन का श्रम भी उसके बराबर नाप लिया जाए तो गेहूं बिकेगा पाँच हजार रुपई क्विंटल चावल बिकेगा साड़े छे से साथ हजार रुपई क्विंटल कपास बिकेगी इस देश में दस से बारे हजार रुपई क्विंटल मूल देख हो जाएगा उसका तो मैंने उस सेकरेटरी से कहा कि भाई आप उनको शरम का मूल लिए उतना क्यों नहीं देते जो बैंक के चतु छोड़के भाग लेता है shouldoni का नौबत आता तो बंधूक Solutions छोड़के भाग लेता है उसको आप 7-800 रुपए रोजिका दे रहे है और देश के लिए पूझी उत्पादन और अन उत्पादन करके दे रहा है उसको दिन की मेहनत सो रूपए 80 रूपए 70 रूपए 60 रूपए यह सबसे बड़ा तमाशा है हमारे देश में तीन एक है सर्VIS का सैक्टर सर्फिस आप समझते बैंक है बीस्वा कंपनिया है रेल है पुब्लिक सैक्टर है येसी स essentially है दूसरा है प्रडैक्शन का सैक्टर इंडस्ट्री का सैक्टर है जिसमें कार लग लग है और जमीन आस्मान का अंतर है कि क्रशी का मूले सबसे कम है उद्योगों का उससे जादा है और सर्विस का उससे भी जादा है मैंने कम्प्यूटर चलाना सीख लिया टाइपिंग ही तो है न और वो टाइपिंग करने के लिए अगर मैं थोड़ा मास्टर हो गया तो एक एक दिन का मेरा श्रमिक मूल्य हजारों रुपई में बैठता है आपको मालूम है software engineers को एक एक लाक रुपई डिड़ल लाक रुपई के package पे नौकरी मिलती है तो उसका श्रमिक मूल्य रोज का हजार बारे सो पंद्रे सो रुपई आठ घंटे काम कर रहा है शरीर नहीं तोड़ रहा है खाली कुरसी पर बैठा हुआ है AC चल रहा है गाड़ी में आता है गाड़ी में जाता है और उसका एक दिन का श्रमिक मूल्य आप हजारों में गिनते हैं और जो किसान अपनी हड़ियां गलाता है कमर तोड़ देता है जिंदगी पूरी होम कर देता है उसका श्रमिक मूल्य आप एक दिन का सो रुपई भी गिंते जब इतना सोशन होगा तो पूझी उत्पादन में कमी आएगी और पूझी उत्पादन में कमी क्यों आई है इस देश में हिंदुस्तान में आजादी के पहले जब खेती करने वाला किसान था न तो एक एकड में 56 कुंटल चावल पैदा कर लेता था इतनी उपजाव जमीन थी एकड में 56 कुंटल चावल, एक एकड में 25-30 कुंटल गेहुं, एक एकड में 90 मीटरिक TUN गन्ना, एक एकड में 7-8 कुंटल का पास, इतनी उपजाव जमीन थी हमारी अंग्रेजों के पहले फिर अंग्रेजों के आने के बाद ये यूरिया डियेपी का चक्कर शुरू हुआ और आजादी के बाद तो बहुत भैंकर पहमाने पर यूरिया डियेपी का चक्कर शुरू हुआ इसमें जमीन खराब होती गई, बंजर होती गई, हमारी जमीन पत्थर जैसी हो गई है, मालूम है? एक जमाना था, कि इस देश की जमीन की मिट्टी पर पाउं रखो, तो ऐसा लगता था, जैसे नए बने हुए रूई के गद्दे पर पाउं रखकर आप चल रहे हैं, इतनी नरम, इतनी कोमल और इतनी मुलाहिम मिट्टी हुआ करती थी इस देश की। फिर क्या हुआ? मिट्टी में यूरिया, डियेपी डाल डाल के और किसानों का दिमाग खराब किया हमारे देश के उन अधिकारियों और वेग्यानिकों ने जो यूरिया, डियेपी कमपनियों के एजेंट थे, जिनका एक ही उद्देशी था, यूरिया की बिक्री को बढ़ पसकी जावा देना, इन यूरिया डियेपी कमपनियों के एजेंटों ने किसानों का दिमाग ऐसा घुमाया कि खेत में यूरिया डियेपी डल्वाया, फिर धीरे धीरे खेत को नशा लग गया, जैसे शराबी आदमी को शराब का नशा लगता है, वैसे ही मिट्टी को यूर याडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडियाडिया आपको मालूम है हमारे देश की सरकार के बजट का सबसे कम हिस्सा किसानों पे ही खर्च होता है बजट का सबसे कम हिस्सा हमारे देश की सरकार के पिछले 15 साल के बजट का मैंने बहुत बारी की से अध्यन किया पिछले 15 साल में हर साल खेती और किसानों के लिए खर्चा कम होता जा रहा है किसान फिर विचारा पूजी उत्पादन के काम में जो लगा हुआ है वो उससे बटकेगा वो उससे अलग हटेगा या कम करेगा इसलिए पूजी की कमी हुई है इस देश में और उस पूंजी की कमी को पूरा करने के लिए हमारे ये मूर्ख नेता जिनको मैं मूर्ख शब्द में कहना चाहूंगा क्योंकि जहां पूंजी मूल रूप से पैदा हो रही है उस किसान की मदद तो नहीं कर रहे है उस पूंजी की कमी को पूरा करने के लिए विदेशी कमपनियों को दरवाजे खोल कर बुला रहे हैं आओ आओ हमको पैसा दो ये कुछ ऐसा किस्सा चल रहा है मैं आपको एक उधारेंट से समझाता हूँ एक मरीज है वो बीमार हो गया अब बीमार हो गया तो उसको खून की कमी हो गयी तो क्या करोगे तो आपको खून की बोतल चड़ा एक बोतल चड़ाई दो बोतल चड़ाई तीन बोतल चड़ाई फिर मरीज थोड़े दिन में ठीक हो गया फिर बीमार हो गया, फिर क्या करोगे, फिर एक बोतल चड़ाओ, फिर दो बोतल चड़ाओ, फिर ठीक हो गया, फिर बीमार हो गया, तो ये बोतल कब तक चड़ाओ गया, बताओ मा, होशियारी क्या है, इंटेलिजेंसी क्या है, कि आप मरीज की हालत ऐसी बनाओ कि उसका खू खून की बोतल कितने दिन तक चड़ाओगे उसके शरीर को हमारे देश को पूझी की कमी हो गई मान लिया मैंने तो ऐसी ब्यवस्थाइं बनाओ जिससे पूझी जादा पैदा हो इस देश में यह क्या तरीका है कि बाहर से उधार की पूझी लेके आओ और इस देश के बरीज जो बीमार मरीज इस देश की अर्थवी अवस्था है उसको बाहर के खून की बोतल चड़ाओगे बाहर के खून की बोतल एक दिन मर जाएगा बाहर के खून पर कितने दिन किसी मरीज को आप जिंदा रख सकते हैं बताईए ना अच्छे से अच्छे डॉक्टर से पूछ ल है कि उस मरीज को जिसको खून की कमी हो गई है ऐसा कुछ करो कि उसके शरीर में ही खून बनने लगे तो भारत के बारे में मैं यही कहता हूं कि पूजी की अगर कमी हो गई है तो व्यवस्थाएं ऐसी बनाओ कि हमारे ही देश में पूजी निर्मान होने लगे बाहर से पू चल चढ़ाय चली जा रही है एक दिन सभाने को सरकारे कहती हैं कि की कमी है तो बहुत कारण मैंने बहुत विस्तार से आपको पर अविस्तार से समझार कि आ अप हमारे भारत के नागरिक सिह हैं कि पूंजी क्या हुई कारण क्या है उसका और चुकि आप सब किसान और खेती से जुड़े हुए लोग है इसलिए आपको अपने अपमान का एहसास हो सके इसलिए मैंने कुछ चुटीली और कड़वी वातें आपके सामने कहीं मेरा कोई लक्ष नहीं है आपका दिल दुखाने का लेकिन मैं जरूर चाहता हूँ कि आपकी चेतना को जगजोर सकूँ कि इतना अपमान आप 60-62 साल से सहन कर कैसे रहे हैं इस देश के उत्पादक होने के नाते और वो भी पूझी उत्पादक होने के नाते बगावत क्यों नहीं कर देते आप इस विवस्था के खिलाव तो अब हमारे देश में ये पूझी की कमी हो गई तो सरकारों ने कहना शुरू किया विदेशी कमपनियों को बलाओ तो विदेशी कमपनिया आती है और पूझी लेके आती है ये सरकार हमारी संसद में कहती है, संसद के बाहर कहती है इस जूट पर मैंने पिछले 18 साल बहुत रिसर्च किया 18 साल से मैं लगा हुआ हूँ इस काम में कि कौन कंपणी आती है और कितनी पूजी लेके इस देश में काम शुरू करती है तो मैं आपको नाम लेके पढ़के बताता हूँ हमारे देश में जो 5000 सबसे बड़ी विदेशी कंपणिया है दुनिया के देशों की, उसमें सबसे लूट खोर कंपणी है हिंदुस्तान लीवर इसका असली नाम है यूनी लीवर अब हिंदुस्तान यूनी लीवर होगी है यहाँ ही और ये इतनी बेइमान कंपणी है कि जिस देश में घुस्ती है उसी देश का नाम अपने साथ लगा लेती है जैसे हिंदुस्तान में आई तो हिंदुस्तान लीवर पाकिस्तान में इस कंपनी का नाम है पाकिस्तान लीवर श्री लंका में इसका नाम है सीलोन लीवर इंडोनेशिया में इसका नाम है इंडोनेशिया लीवर तो नागरिकों को ऐसा लगता है कि यह तो अपने ही देश की कंपनी है वो विदेशी है मूल नाम है Unilever यहाँ पर अभी इसने नाम बदल के रखा हिंदुस्तान Unilever यह मूलत है हॉलेंड और ब्रिटेन के उद्योग पतियों की सैयुक्त कमपनी है इसमें मूल पूजी ब्रिटेन की है और हॉलेंड की है यह कमपनी भारत में आई है धंदा करने जब कोई कमपनी धंदा करने आती है तो सबसे पहली बार धंदा शुरू करने के लिए जो वो पूजी लगाती है उसको अंग्रेजी में कहते हैं Initial Paid Up Capital मूल चुकता पूजी हिंदी में अगर कहूं तो इसका अर्थ समझ लीजे व्यापार शुरू करने के लिए जो पूजी लगाई जाती है माने उनके देश से आने पर जो वो पूजी लाती है ये मतलब है जैसे कोई विदेशी कमपनी आई उसने भारत में जमीन का कोई टुकडा खरीदा तो टुकडा खरीदने के लिए जो पैसा लगाया उसने वो अपने देश से लेके आई तो वो पूंजी भारत में आई ये कहा जाता है उसी को विदेशी पूंजी कहते है तो जब कोई कमपनी धंदा और व्यापार शुरू करने के लिए आती है और मूल पूंजी जो वो अपनी भारत में लगाती है फिर उस में से धंदा शुरू होता है फिर उस धंदे में से मुनाफ़ कमाती है फिर उस मुनाफ़ को दوبारा पूंजी के रूप में लगाती है फिर वो मुनाफ़ कमाती है फिर मुनाफ़े को पूंजी के रूप में लगाती है उसको कहते हैं बोनस और शेयर कैपिटल ठीक है तो मुख्य होती है इनीशियल पेड़ अप कैपिटल जब आप शुरू शुरू में भारत में धंदा करने आए विदेश से तो आपने कितना पैसा लगा तो हिंदुस्तान लीवर जब हिंदुस्तान में आई और इसने सबसे पहली साल जब धंदा शुरू करने के लिए पूंजी लगाई तो वह पूंजी मात्र कितनी है अंदाजा लगा सकते हैं आप करोडों में होगी कुछ करोडों में नहीं है मात्र 24 लाक रुपए की पूंजी से इसने धंद धंदा शुरू किया इस देश में हिंदुस्तान लीवर सिर्फ 24 लाक यह विदेशी पूंजी निवेस है तो बाहर से कहते हैं पैसा लेके आएंगे हमारे देश को बढ़ा हमारे देश का बजट पता साड़े आठ लाक करोड का है और हिंदुस्तान लीवर ने इस देश में धंदा शुरू किया तो पूंजी लगाई है 24 लाक रुपए और 24 लाक रुपए से धंदा शुरू करके यह हिंदुस्तान लीवर कितना बड़ा मुनाफ़ा कमाती है इस देश में वो भी बता देता हूं पिछले साल इस हिंदुस्तान लीवर ने सारे देश में 14,740 करोड रुपए का माल बेचा पिछले साल मने 2007-2008 में क्या-क्या बेचती है यह लक्स, लाइफ बॉय, लिरिल, रेक्सोना, वील, रिन, फेर एन लवली इसी का है, क्लोज अप इसी का है, ऐसे 50-60 आइटम है इसके, तो 14,740 करोड रुपए का माल बेचा, इनीशल पेट अप कैप 20 लाइक रुपए है, आई कब थी हाँ, यह कंपनी आई थी हिंदुस्तान में, सन 1933 में, 1933 से आके इसमें धंदा शुरू किया, 24 लाइक रुपए का इनीशल पेट अप कैपिटल से, उसमें से मुनाफ़ा कमाके, पूजी अपनी बढ़ाती गई, और आज 14,740 करोड का इनका सेल है, और नेट प्रॉफिट जो कंपनी ने अपनी बैलन्स शीट में दिखाया है, जो यह भी नंबर एक की सेल है, जो नंबरी धंदा है, जो काना धंदा है, वो तो अलग है, एक नंबर का जो उनका मुनाफ़ा है, जो उन्होंने अपनी बैलन्स शीट में दिखाया है, वो उनका मुनाफ़ा है, 2000, एक हजार नौसो पच्चीस करोड रुपए एक हजार नौसो पच्चीस करोड रुपए माने लगबग दो हजार करोड रुपए तो दो हजार करोड रुपए वो एक साल में कमा रही है सिर्फ 24 लाक रुपए की पूजी लगा कर तो आप बताओ पूजी उनके यहां से हमारे यहां आ रही है या हमारी पूंजी उनके यहां जा रही है कितना गुणा होगी 24 लाक्षिस को काउंट करें करीब यह 2000 गुने से ज्यादा निकलेगा महरच्जी, 5000 गुना हर साल जितना लाहे थे उससे 5000 गुना ज्यादा लेके जा रहे हैं उसका नाम है कॉल्गेट पामोलिव कॉल्गेट पामोलिव ने हिंदुस्तान में जब धन्दा शुरू किया तो उनकी जो इनीशियल पेड़ अप कैपिटल है भारत में लाई गई पूंजी वह मात्र पंद्रे लाख रुपए है मात्र पंद्रे लाख और उस कंपनी ओगिक! एक साल का जो सेल है माने कुल विक्रि है वह एक हजार थीन सो पिच्छप करोड की है माने चौदे सो करोड और उसका एक साल का शुद्ध मुनाफा नेट प्रॉफिट दो सो इकत्तीस करोड है 15 लाक रुपई लगा कर 231 करोड रुपई साल का कमा रही है लूट रही है कॉल्गेट पामुलिव कमपनी कॉल्गेट पामुलिव हिंदुस्तान में कब आई है तो कॉल्गेट पामुलिव हिंदुस्तान में आई है सन 1948 और एक कमपनी का बताता हूँ हैं लास्ट येर का इनका नेट प्रॉफिट है 231 करोड तीसरी एक कमपनी है हिंदुस्तान में जिसका नाम है नोवार्टिस पहले इसका नाम था सीवा गाईगी अभी इसका नाम हो गया है नोवार्टिस इस नोवार्टिस कमपनी की भारत में जो पूझी है वो सिर्फ साड़े चार करोड रुपए है चार करोड पचास लाक रुपए और इसका आज का जो लेटेस्ट जो फिगर्स हैं सेल के पांच सो साथ करोड रुपए की इनकी टोटल सेल है और नेट प्रॉफिट इनका चारानवे करोड रुपए साड़े चार करोड लगाया इस देश में आने के साल में और अब 94 करोड रुपए हर साल का मुनाफ़ा ये लूट रहे है कितने गुना हो गया अंदाजा लगाई फिर एक कंपनी है उसका नाम है फिलिप्स ये भी हॉलेंड की कंपनी है डच कंपनी है इसका भारत में मूल चुकता पूजी इनीशिल पेड़ अप कैपिटल मात्र एक करोड पचास लाक रुपए है मात्र एक करोड पचास लाक रुपए और आज ये कंपनी का पूरा देश में सेल है लगबद दो हजार आठ सो नब्बे करोड का और नेट प्रॉफिट है इसका एक सो नब्बे करोड रुपए का देड़ करोड रुपए लगाकर एक सो नब्बे करोड रुपए साल का ये कंपनी लूट रही है हमारे देश में से फिर और एक कंपनी है उसका नाम है बायर ये कंपनी का भारत में इनीशल पेड़ अप कैपीटल है 3 करोड़ 50 लाक रुपए और ये कंपनी एक साल में जो लूट रही है वो है 56 करोड़ रुपए फिलिप्स कंपनी आई इस देश में एक एक मिनिट बता दो फिलिप्स आई ये 1960 में 1969 और 60 में फिर एक कंपनी का और बताता हूँ आपको विदेशी कंपनीों की लूट के नाम से ये बहुत जल्दी पुस्तक का हम प्रकाशित कर रहे हैं आप सब को सारे आखड़े मिल जाएंगे और अभी योग संदेश पत्रिका में भी ये सारे के सारे मुद्दों पर मैंने भायराजीव जी से कहा है हर महिने भारत साभिमान के ये जो ग्यार है उद्देश और लक्ष है हमारे हमारी जो नीतिया है इनके साथ साथ ये पूरे जो हमारी स्वदेशी की नीतिया है और इन विदेशी कंपनीनों की बरबरता के साथ देश को लूटा उसके संदर्भ में हर महीने योग संदेश पत्रिका के माध्यम से हम देश के दर्द और पिड़ा को स्वर देंगे और पूरे देश में एक बहुत बढ़ी आवाद और शक्ति इसकी रूप में खड़ी होती रहे ऐसे ही एक सुन लीजे पहले एक और कंपनी है ग्लैक्स को आँ बता दूना अभी बता दूना ये ग्लैक्स को कंपनी जो है भारत में इनीशल पेड़ अप कैपीटल उसका है आठ साड़े आठ करोड रुपए और एक साल का नेट प्रॉफिट इसका है पाँच सो से तीस एक साल का नेट प्रॉफिट और इसकी सेल है एक साल की 1712 करोड रुपए फिर एक कंपनी है इसी ग्लैक्स को की सबसीडियरी कंपनी है उसका नाम है ग्लैक्स को इसमित लाइन कंजियूमर हेल्थ केयर करके इस कंपनी का इनीशल पेड़ पेड़ है चार करोड बीस लाक और पूरे देश में इसकी सेल है करीब 1400 करोड फिर एक कंपनी है अमेरिका की फाइजर फाइजर कंपनी का हिंदोस्तान में इनीशल पेड़ अप केपिटल है दो करोड नबे लाक रुपए और इसका नेट प्रॉफिट है 338 करोड रुपए ये दवाएं और कोस्मेटिक ब अब से जादा दवाएं बनाने वाली विदेशी कंपनी फाइजर और इसकी दवाओं का मुनाफे का जो प्रतिशत है ना बीस बीस हजार प्रतिशत के मुनाफे पर ये दवाएं बेचती है 20,000 मतलब समस्ते हैं एक रुपए की गोली बन गई तो वो सीधे 20,000 की है बजार में उसकी कीमत बनी एक ही रुपए की इस कंपनी के प्रॉफिट परसेंटेज मैंने निकाले थे फाइजर के एक एक दवाओं पर इसको 20,000 प्रतिशत 25,000 प्रतिशत 18,000 प्रतिशत 15,000 प्रत कंपनी है एबोट इंडिया लिमिटेट इसका हिंदुस्तान में इनीशल पेड़ अप कैपिटल एक करोड चालीस लाक रुपए है और इसका नेट प्रॉफिट साल का 68 करोड रुपए है और सेल इसकी एक साल की 636 करोड रुपए और एक सबसे खतरनाक विदेशी कंपनी इ अमेरिका की है उसका नम है आई टी-सी जो सिग्रेट बनाती है कि और इस देश के लोगों के फेफडे गलाती है चैंशर पेलाती है सबसे ज्यादा बरबादी करने वाली यह कंपनी है इंदुस्तान में इसका नाम सुनेंगे तो कैसा है इंडियन टूबैको लिमिटेशी ह असल में इसका नाम है American Tobacco Company, भारत में आके इसने नाम बदल के रखा हुआ है Indian Tobacco Company, मैंने बताया ना यह बेईमानी करती है, हिंदुस्तान नाम आगे लगा लिया, इंडियन नाम आगे लगा लिया, ताकि आपको लगे कि यह तो स्वदेशी ही है, तो यह American Tobacco Company जिसका भारत मे नाम है Indian Tobacco Company, इसका initial paid up capital हमारे देश में है, तीन करोड सतर लाक रुपए, और इसका एक साल का net profit है, 3120 करोड रुपए, नेट प्रॉफिट, और इसकी net sale है, एक साल की 21,355 करोड रुपए, और यह official है यह, जो उनकी balance sheet में उन्होंने बताया, यह सारे internet की उपर आपको data मिल सकते हैं, और बेहिमानी का तो कुछ पता नहीं है, और इस company का सबसे बड़ा धंदा मैंने बता है, क्या है, cigarette का, हिंदुस्तान में अर्बों cigarette का उत्पादन है इसका, इसकी balance sheet में 20 billion cigarette बनाया, इन्होंने ऐसा बताया, 20 billion, 20 billion माने 20 अरब, 20 billion cigarette बनाया, वो cigarette इस देश में लोगों ने पिया, पिया ही ना, बिग गया उनका, पिया तो धुआ कितना निकला, pollution कितना हुआ, carbon dioxide, carbon monoxide, जहरी ली gas हैं कितनी निकली, और पूरे परियावरण में फैली, और पेड़ कटे, वो आप जरा सुन लेना, और इसको लिख लेना, ताकि हर आजमी को आप ये बता सको, ये company अपनी 500 cigarette बनाने के लिए एक पेड़ काट देती है इस देश में, एक पेड़ काट देती है ये company, 500 cigarette बनाने के, और कौन सा पेड़, ये नहीं popular का, जो पतला सा होता है, पीपल का बड़ा पेड़, बरगद का बड़ा पेड़, जो बड़े पेड़ होते है न, जिनका तना खूब मोटा होता है, जिसको आप हाथ में भी नहीं भर सकते, इतने चोड़े और बड़े तने का, एक पेड़ जब पूरी तरह से कटके बरबाद हो जाता है, तब 500 cigarette का उत्पादन होता है, कैसे हाँ सुन लीजे, अब वो जरा समझा देता हूँ, आप जानते हैं पेड़ कटता है, तब cigarette के लिए कागज बनता है, आप जानते हैं cigarette लपेटी जाती है, तमबाकू के ऊपर जो कागज लपेटा जाता है, वो कागज बहुत ही fine किसम का कागज होत और वो लकड़ी पेड़ की होती है, तो उपर का कागज जिसमें तमबाकू भरी गई, फिर उस कागज लपेट कर cigarette को डिबबी में बंद करने के लिए फिर कागज, लगा की नहीं, packet, वो भी कागज का है, और मोटे कागज का है, गत्ये का, और वो glazed paper होता है, बहुत चिकन कागज होता है, उसमें और ज्यादा लकड़ी लगती है, फिर उस cigarette को बेचने के लिए विज्ञापन दिया गया, और विज्ञापन के लिए अखवार का कागज बरबाद हुआ, वो कागज है, पूरा हिसाब जोड़ूँगा है, ना, मैं तो कोई ऐसा है, फिर उसके बाद कमपनी अपने पेंपलेट और ब्रोशर निकालती है, प्रचार करने के लिए उसका कागज है, तो पूरा हिसाब मैंने निकाला इस कमपनी की बैलेंस शीट से, पाचसो सिगरेट जब ये कमपनी बेच देती है, तो एक पेड इस देश का चला जाता है, बीस अरब सिगरेट हर साल इस कमपनी की बिक्ती है, कितने करोड पेड गट रहे हैं जरा सोचवा, और ये जो लोग बोलते हैं न ये पूझी लाते हैं, तो ये पूझी कितने लेकर के आई हैं, पूझी लेकर आई हैं, तीन दशमलब साथ करो, teन दशमलब साथ 6 करोड, ये इनका इनिशन आए जाता है कोई न्यू चैनल देख लो कोई आप और वहां बहुत करते हैं लोग बैठ करके एक दो बार जो है फिर मुझे भी मौका मिला मैंने क्यों पूरे देश के सामने तुम पढ़े लिके होकर कि बेखुफी की और मुर्खता की बाते करते हो पूरे देश कंद्रिय ज तीन हजार एक सो बीस करोड़ा ये तो एक साल में लेके जा रहे हैं पेमान अब ये पताओ ये पूंजी का लेकर के आ रहे हैं देश को लुटा रहे हैं तो भारत तो ऐसा है कि जैसे जिस मा का कोई धनी ना हो जिस मा का कोई घर परिवार ना हो जिसका कोई बेटा ना हो ज से इस भारत माता की हालात इन भर्ष्ट नीतियों ने और भर्ष्ट सरकारों ने कर दी अब इसको आगे और थोड़ा साथ को बताओं कुछ और दो चार बड़ी कंपनियों के बताता हूं कि उनकी पूंजी कितनी है इस देश में आपका भ्रम दूर हो जा तो आप दूसरों का दूर कर सके एक बहुत बड़ी विदेशी कंपनी है कनाडा की जिसका नाम है बाटा जूते बेचती है ना बाटा कहां इसके फैक्टरी कहा लगया आपने देखी इसकी कोई फैक्टरी नहीं है भारत में ध्यान रखना ये अद्बुत एक ऐसी कंपनी है जिसकी कोई अब जूते पर महर कैसे लगती है ये जिस फैक्टरी से जूता खरीदते हैं 100 रुपय जोडे का जूता और उसके महर लग जाती है 699 रुपय 95 पैसे बनाके उसको चेसो निन्यानवे रुपए 95 पैसे एक एक पाई-पाई का हिसा नौसो निन्यानवे रुपए 95 पैसे आपको लगेगा यह तो बड़े इमान दार है पाँच पैसा भी जादा नहीं ले रहें और इतने बे इमान है सो रुपए का जूता जो आगरा में बनता है क जानपूर में बनता है कलकत्ता में बनता जूते सब हमारे देश में बनाके उसको चेसो निन्यानवे रुपए 95 पैसे का बेच लें माने सिर्फ नाम का बेचकर खा रहे है इसको अंग्रेजी में हम लोग कहते हैं ब्रेंड इक्विटी बेच रहे हैं और कुछ नहीं तो य आई थी यह कंपनी आई है हमारे देश में 1931 सतर लाख रुपए से इसने धंदा शुरू किया है और आज एक साल में लगबग 300 करोड से ज्यादा का नेट प्रॉफिट ले रही है ऐसे यह कंपनी आई थी जिसने हिंदुस्तान के सत्रे हजार लोगों को मौत की घाट उतार दिया यूनियन कारवाइट भोपाल गैस कांड तीन दिसंबर 1984 को आपको याद है सबको वो अमेरिका की बहुत बड़ी खतरना कंपनी है केमिकल वैपन्स बनाती है रासानी खत्य को रगटना करके उसको यहां से भागना पड़ा तब उसका एक साल का नेट प्रॉफिट 860 क्रोड रुपए था कि 1984 बहुत सारी कंपनिया है अब जब किताब आपको मिलेगी न तो उसकिताब में तो आपको ऐसे सेकड़ों नाम मिलेंगे मैंने उधारन के लिए दिये ताकि आप दूसरों को यह बता सके यह पूझी एक पैसे के लाते नहीं और मैंने जो पिछले 18 साल अभ्यास किया उसमें पिछा याद रखो कि एवरेज कोई भी अमेरिकन यूरोपियन कंपनी भारत में आकर एक डॉलर अगर लगाती है तो पहले ही साल में वह तीन डॉलर यहां से कमाके ले जाती है एवरेज है यह एक डॉलर माने पचास रुपई अगर उस कमपनी ने भारत में पूझी निवेश कर दिये तो उसी साल में उस पचास रुपई पर डेड़ सो रुपई वो कमाके यहां से ले जाएगी एक डॉलर के इन्वेस्टमेंट पे तीन डॉलर कमाते हैं इसलिए वो भारत में आते हैं कोई जादा संस्थान खोलने नहीं आये और हमारे उपर कोई दया प्रेम करुणा बरसाने नहीं आये एक भी कमपनी बताओ पूरे देश में जिसने कोई गरीबों के लिए हॉस्पिटल खोला हो कोई अनाथाले खोला हो कोई गोशाला खोली हो कोई एक भी कमपनी ऐसी जिसने कभी भी देश के किसी युद्ध में मदद की हो कोई भी एक विदेशी कमपनी जिसने किसी बे सहरा को सहरा दिया हो किसी विद्धा को पेंसन दी हो यह सारी की सारी विदेशी कमपनिया केवल और केवल इस देश को लूटने के लिए आती हो इनका कोई दूसरा मकसद नहीं होता मैं आपको एक ताजा घटना सुनाता हूँ आपको मालूम है बिहार में बाड़ा ही और परमपुजिने स्वामी जी ने उस बिहार की बाड़ के राहत के लिए देश के लोगों से अपील की करोड़ों रुपए का डोनेशन आया और खर्चू यह आपको मालूम है अब मैं दूसरी घटना इसी के समय अंतर सुनाता हूँ बिहार की बाड़ की राहत में मदद करने के लिए बिहार के मुख्यमंतरी श्री नितिश कुमार ने पूरे देश को अपील किया पूरे देश को तो करोड़ों करोड़ों रुपए की मदद लोगों ने ती लेकिन एक भी विदेशी कंपनी ने एक रुपया बिहार की बाड़ राहत में दान नहीं दिया एक भी विदेशी कंपनी और बात को ये सेम कहने से बात नहीं बनती हम इस बात को इसलिए कह रहे हैं कि जब प्राकृतिक दुर्गटना ये चाइना में हुई वहाँ पर भी भूकाम पाया लोगों के घर ढहे गए और जब कोका कोला और दूसरी कमपनिया वहाँ पर भी ये सारी दुनिया में फैले भी ये इतनी शड़ियन तरकारी है तो वहाँ के लोगों ने जब देखा कि प्राकृतिक आप दाई और हजारों करोड रुप हमसे लू प्राज उठानी है कि ये तमाम जो विदेशी कमपनिया जो सुन्य तक्नीकी का सामान लूट करके देश का कई लाख करोड रुप है अब तो एक कसम खानी है कि ना तो विदेशी सामान प्रियोग करेंगे और ना करने देंगे ऐसी परिस्थितिया खड़ी करेंगे इस अब मैं आपको एक आखरी आंकड़ा बताना चाहता हूँ ये तो आट दस कमपनियों के मैंने नाम लेके बताए ऐसी पांच हजार से ज़्यादा कमपनिया इस देश में हैं कुल मिलाकर ये पांच हजार कमपनिया एक साल में दो लाख बतीस हजार करोड रुपए लूट र बात है कि इसमेंसे लगबग एक लाख करोड रुपए की लूट तो ऐसे सामान से ऐसे सामान को बेच कर वो कर रही हैं जिसको हम खुद बना सकते हैं और अच्छे से बेच सकते हैं अब मैं वो सामान जिरा गिनाना चाहता हूँ आपको विदेशी कमपनिया कौन-कौन से सा सामान बनाकर बेच कर एक लाख करोर से ज्यादा लूठती हैं सालका वो हई टेक और सुपरff तेक सामान तो बात ही छोड़ दो आप जो साधरन सामान है बाटा का बाता बताया जूते बेचती है मोजे बेचती है जूते मोजे ready-made कपड़े такие शर्ट बनियान अंडर्विय फिर चम्डे के थेले चम्डे की बेल्ट चम्डे के थेले यही सब बेच कर यह कमपनी तो यही सब चीज़ें बेचती है उसके बाद एक कमपनी है बुरुक बॉंड वो चाय बेचके ही लूट रही है इस देश को तरह तरह के नाम की चाय उनकी भिक्रई है इस देश में चाय है कॉफी है और रसोई घर के कुछ मसाले बेच रहे हैं इसमें कोई टेक नहीं है कोई हाई टेक नहीं फिर एक कंपनी है कैट बरी इस इंडिया वह तो चॉकलेट बेच रही है बच्चों की और चॉकलेट का में कौन सी मिठाई मिलती है जरा बताईए मुझे तीन किलो बादा माजाएगा इतने काजू की बर्फी ज्यादा से ज्यादा दो सो ढ़ाई सो रुपई किलो बूंदी के लड़ू बहुत अधिक तो 60-70 रुपई किलो बेसन के लड़ू 100-500 रुपई किलो मावे की बर्फी 100- से 1.500 रुपई किलो अच्छी से अच्छी मिठाई आप सो रुपई किलो में खा सकते है चॉक्लेट फंद रुपई किलो वह चॉक्लेट बनने में क्या लगता ह। दूध लगता है जो 10 रुपई لीटर का मिलता है इस देश एक में और क्या लगता? यह टूथ पेस्ट टूथ ब्रश टूथ पाउडर साबुन शेविंग क्रीम फिर एक कंपनी विदेशी कॉर्ण प्रोड़क्स वो तो मक्य के दाने बेचती है बस वो सुना है कॉर्ण फ्लेक्स आज कल पढ़े लिखे मूर्ख लोग उसका बहुत नाश्टा करते हैं मैंने एक केटेगरी बनाई है एजुकेटिड इडियर्ट्स की वो मकई के दाने के भुने हुए हिस्से को रोज सवेरे दूद में मिलाके खाते हैं तीन सो चार सो रुपई किलो मक्का मिलती है पंद्रा रुपई किलो तो वो कंपनी है कॉर्ण प्रोड़ेक्स लिमिटेड फिर यह कंपनी है डिओ फार इंट्र फेन यह तो सिर्फ सौंदर्वर्सादन की चीज़ें बनाती है फिर SKF एक कमपनी है वो दर्द निवारक मलहम बेचती है इस देश में उस मलहम की कीमत है हजार रूपई किलो फिर एक कमपनी है फिसकर्स करके वो केंची चाकू और ये आल पिन और सेफटी पिन बनाती है फिर एक Fun School कमपनी है वो बच्चों के खिलोने बनाती है फिर Journal Electric America की बड़ी भारी कमपनी है पंखा बल्ब बिजली की ट्यूब ये सब बनाती है जौफरी मैनर से टूथपेस टूथब्रश बनाती है ग्लैक्स को बेबी फूट बगएरा और कुछ दबाएं बनाती है Godfrey Phillips है एक बहुत खतरना कमपनी ITC जैसी जो सिगरेट बेचती है और चाय बेचती है फिर उसके बाद ग्रामोफोन इंडिया है रिकॉर्डर कैसिट बनाती है तो ये सब चीज़ें जो आप सुन रहा है ये लंबी लिस्ट है किताब में मिल जाएगी आप बताओ इसमें हा त्यार बनाती है कुछ नहीं है चौक